नमस्कार प्रदीश की हाइलाइट्स के साथ मैं सालिहा और मेरे साथ हैं अरिंदम राजस्तान में जंजीवन सनरक्षण के लिए अपनी जिम्मेदारी निभाने में पुलिस का योगदान सराहनी है मुखिमंत्री अशोग गहलोत ने राजस्तान पुलिस दिवस के आउसर पर आयोजित परेट पर विभाग के शोर्य समवेदन शीलता और समर्पण का अभिवादन किया इसके बाद मीडिया से बाचीत में सीम ने कहा कि हम गर्व के साथ कह सकते हैं कि राजस्तान पुलिस पूरी जिम्मेदारी के साथ पराकरम और सूजबूच से प्रदेश सरकार की अपरात के प्रती जीरो टॉलरेंस की नीदी को सफल कर रही है कोई अगर गलत रास्ते बें जा रहा है नौजवान या कोई भी वक्ती उन कारणों से समय रहते वे अंकूर लगाए पड़ी कारवई कारे जिससे की गैंगेश्टर बने नहीं श्री गहलोत राजस्तान पुलिस अकादमी में राजस्तान पुलिस स्थापना दिवस पर परेट के निरिक्षन के बाद समारोह को संबोधित कर रहे थे उन्होंने कहा कि पुलिस आम जन के सम्मान की सुरक्षा सुनिश्चित करे पुलिस के मजबूद एरादों और नवाचारों से आम जन में विश्वास बढ़ा है मुख्यमंत्री ने कहा कि इस से ही राजस्तान देश में शांती प्री और सुरक्षित प्रदीश माना जाता है लोगतंत्र की मूल भावना के अनुरूब पुलिस ने अपना दाइत्व निश्पक्षता और समवेदन शीलता के साथ बखूबी निभाया है सीएम ने कहा कि पिछले एक महीने में जिस तरह पुलिस द्वारा अपराधियों को पकड़ने के लिए उपरेशन्स चलाए गए उससे अपराधों में दस फीसिदी की कमी आई है उन्होंने विश्वास जताया कि राजस्थान पुलिस समर्पित भाव से देश के सरुशिष्ट पुलिस बलके रूप में पहचान कायम रखेगी उन्होंने परेड ग्राउंड में परेड निरिक्षन करते हुए पुलिस कर्मियों का हौसला भी बढ़ाया समारों में पुलिस महनिदेशक उमेश मिश्वा ने कहा कि पुलिस कर्मी आमजन की रक्षा और सेवा के लिए हमेशा तयार है रास्थान पुलिस का रिस्पॉंस टाइम बहुत ही अच्छा है एवं पुलिस कारवाई के पैड़ाम सरू भारी संख्या में अपराधी गिरफ्कार हुए है वा इनके संगठनों में पुलिस ने सेद्मारी करते हुए अपराधीयों के गटदोर को नस्ट किया है इसे पहले मुख्यमंत्री ने पुलिस शही दिसमारक पर अमर बलिदानियों की शहादत को नमन किया पुलिस स्थापना दिवस के अफसर पर जिलों में भी कई कारिक्रम हुए इनमें परेड, बैंड वादन, रक्तदान शिवेर, स्वच्छता अभ्यान, प्रदर्श्निया और सांस्कृतिक कारिक्रमों के आयोजन किये जा रही है सर्वश्वेस्ट कारे करने वाले पुलिस कर्मियों को उत्तम सेवा चिन्ह और आती उत्तम सेवा चिन्ह प्रदान कर सम्मानित किया गया साथ ही आपको ये भी बता दें कि राजसरकार ने प्रदेश के कुख्यात अपराधियों की कुर्फतारी पर इनामी राशी में बढ़ोतरी की है मुख्यमंतरी ने कानून व्यवस्ता की समीक्षा बैठक में इनामी राशी बढ़ाने की निर्देश दिये थे इस निर्ने से आम लोगों की मदद से कुख्यात अपराधियों पर प्रभावी नियंतरन हो सकेगा गिरिफतार करने वाले पुरिस कर्मियों को भी प्रोचसाहन मिलेगा और गोरतलब है कि साल दो हजार तेरह के बाद इनामी राशी में अब बढ़ोतरी की गई है प्रदेश के शिक्षक, शिक्षा के खेत्र में नवाचारों, प्रगतिशील नीतियों, कार्मिकों को पदोन्नती के आउसर और सुरक्षित भविश्य देने वाली गहलोत सरकार का आभार मानते हैं आज राजस्थान शिक्षा सेवा परिशत की ओर से शिक्षा सेवा प्राध्यापक संग रेसला ने जैपुर में एक समारोह में मुख्यमंत्री का अभिनंदन किया इस मौके पर मुख्यमंतरी ने कहा कि यदि प्रदेश का शिक्षा और स्वास थे अच्छा है तो उसे देश में नमबर वन होने से कोई नहीं रोक सकता। सतकार समारो में शिक्षा मंतरी डॉक्टर बीडी कल्ला ने कहा यह सारी चीजें इस बात को दरसाती है कि मानिये मुख्यमंतरी जी ने घरमचारियों का किसानों का मजदूरों का आम आजवी का सभी लोगों का ख्याल रखा। प्रदेश के विभिन क्षेत्रों से आए लेब टेक्नीशियन्स और अन्य पेरामेडिकल कर्मियों के प्रतिनिधी मंडल ने मुख्यमंतरी आवास पर सीएम से मुलाकात की। प्रतिनिधी मंडल ने स्वास्थ के एक्षेत्र में राज सरकार की ओर से चलाई जा रही विभिन योजनाओ के लिए मुख्यमंतरी को धन्यवाद दिया। सीएम ने इस मौके पर कहा कि प्रदेश के स्वास्थ कर्मियों ने कोरोना महमारी के दौरान सराहनिय कारे किया। रज के भीलवाडा मॉडल की डबलू एचो ने भी सराहना की। उन्होंने कहा कि रजमी पोस्ट कोबिट रीसर्च के लिए संस्थान की स्थापना की जा रही है जिससे देश भर के लोग लाभनवित होंगे। प्रदेश के विभिन स्थानों से आए समविदा कर्मियों के प्रतिनिदी मंडल ने भी सीम से मुलाकात की और समविदा कर्मियों के लिए किये गए नेड़नेयों के लिए सीम का आभार जिताया। मुखिमंतरी आवास पर प्रतिनिदी मंडल के सदस्यों को समोधित करते हुए श्री गैलोत ने कहा कि राज्य सरकार समविदा कर्मियों को शोशन से बचाने के लिए प्रतिबध है। इसी कर्म में राज्य सरकार दोरा राजस्थान कॉंट्रैक्चुल सर्विसेज हाईरिंग रूल्स दोहजार बाईस लागू किये गए हैं। इससे समविदा कर्मियों के नियमन का मार्क प्रशस्थ हुआ है। कार्यालेयों में ठेका प्रथा को समाप्त किया गया है। नंदिनी गुप्ता ने 69 फेमिना मिस इंडिया ब्यूटी पैजिंट में मिस इंडिया दोहजार तेईस का खताब जीता है। कोटा की 19 वर्शिया नंदिनी को कल रात इंफाल में आयोजित समारों में विजेता का ताज पहनाया गया। अब नंदिनी मिस वर्ल्ड कॉंपेटिशन में भारत का प्रतिनेजिट्व करेगी। मुख्यमंत्री ने इस उपलब्धी के लिए नंदिनी को बढ़ाई देते हुए सोशल मीडिया पर लिखा कि बेटी के सर सजा ताज पूरे प्रदेश को हुआ नाजूजू अब सुनिए जिलू का राउंड अपूजू रेल मंत्राले ने रिंगस के पास खाटू श्याम ज लिए नई रेल लाइन के सर्वे को मनजूरी दी है रिंगस से खाटू श्याम जी तक 16 किलो मीटर नई रेल लाइन के सर्वे और डीपी आर के लिए 40 लाख रुपए का प्राउधान किया गया है इससे खाटू श्याम आने वाले शधालों और अन्य यात्रियों को बड़ी स स्थान सरकार कृट संकल्प है और ग्रामीर और शहरी क्षेत्रों में लगातार खेलकूज प्रत्योगताय हो रही है और अब सुनिये ये चिरंजीवी गीत ंब खेल स क्यान बैइन च्वी जिसमय वात्धीमा इस और दूर ग में डेवेडस लागी एलाज मेंपतसि लाग दूरुपद नमिदेर दस लाग एलाज डेल पतिस लागी ě ऑज़ जुक जुक जीवॉ ये तिरंजीवी योजना जुग जुग जीवो ये तिरा मिली ओ जितार पर मिली ओ स्वास्त्यको अधिकार ताको हित जनताने जुग जनताने दितार